कोरोना वाइरस को डबलू अच्चो ने महमारी घोशित कर दिया है वहीं इसका असर हर जगा देखने को मिल रहा है कोरोना वाइरस की वज़े से देश में पहली मौत की पुष्टी भी हो गई है वहीं अब तक कोरोना के कुल 73 पॉजिटिव मामले सामने आए है देश और दुनिया में इस वक्त इस बिमारी की वज़े से चिंता का महौल है इसका असर बिजनेस और सिरिमा जगत पर भी साफ देखने को मिल रहा है कोरोना वाइरस पर सदी के महानायक अमिता बच्चन ने भी अपना रियक्शन दिया है अमिता बच्चन एक्टिंग के अलावा शोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते हैं हाली में उन्होंने कोरोना वाइरस को लेकर ट्वीटर पर अपनी राय फैंस के साथ शेयर की उन्होंने कहा कोई डरने की बात नहीं है और इसका डटकर सामना करना चाहिए बिगबी ने ट्वीटर पर एक वीडियो शेयर किया है जिसमें वो कह रहे हैं आने दो करोना वरोना ठेंगा दिखाओ तब कि बहुतेरे इलाज बतावें जन जनमान स सब केकर सुने केकर ना ही कौन बताई सब क्यों कहस कलाउंजी पीसो क्यों आवला रस क्यों कहस कलाउंजी पीसो क्यों आवला रस क्यों कहस घर में बैटो हिलो नठस से मस अब इर कहन और बीर कहन कि ऐसा कुछ भी करो ना बीर कहन और बीर कहन कि ऐसा कुछ भी करो ना बिन साब उनके हाथ धोई के के उनका भाईया छुओ ना हम कहा चलो हमाओ कर देते हैं जैसन बोलें सब हम कहा चलो हमाओ कर देते हैं जैसन बोलें सब आपको बता दे इससे पहले भी अमिता वच्चन हमेशा ही हर छोटे बड़े मुद्दे पर अपनी राय सोशल मेडिया पर रखते आए हैं वहीं फैंस को भी उनकी नए अपडेट्स का हमेशा ही बेसबरी से इंतिजार रहता है विगबी के वर्क फ्रंट की बात करें तो अमिता वच्चन की अपकमिंग फिल्मों में गुलाबो सिताबो चहरे और जुन जैसी फिल्में शामिल है वहीं अगर हम कोरोना वाइरस की बात करें तो दिल्ली से पहले केरल और जम्मू में सिनेमा घरों को बंद करने का ऐलान किया गया था इसके चलते कई फिल्मों की रिलीज डेट भी टल गई है अक्षिकुमार की फिल्म सूर्यवंची जो पहले 27 मार्च को रिलीज होने वाली थी उसकी रिलीज डेट भी चेंज कर दी गई है करोना वाइरस के खत्रे को देखते हुए पब्लिक गैधरिंग से दूर रहने की सला दी जा रही है वहीं भारत में करोना के अब तक 70 से ज़्यादा पॉजिटिव मामले सामने आ चुकी है इसमें से 56 भारती हैं और 17 नागरिक विदेशी हैं दिली में करोना वाइरस के अब तक कुल 6 मामले पॉजिटिव पाए गए हैं एचेस न्यूस के लिए प्रितिराजपूत रिपरोट